स्वागत है आप सभी का Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। नमस्कार, मैं हूं अभिनव दोषांशु पांडे और हम बातें क्या कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं धारा विद्युत। अब धारा विद्युत के पूर्व प्रश्न पत्रों में से जो जो प्रश्न पूछे गए थे हम उस बारे में चर्चा कर रहे थे। आप सभी को दोबारा यहां पर लाने में आपका ध्यान आकर्षित करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं कि न सिर्फ भौतिकी बल्कि सभी विषयों के लिए Abhipsa का CGboard exam series चल रहा है। ये आपको हमारे एप्लीकेशन में भी मिलेगा और वहां पर जो एडिशनल चीजें मिलेंगी वो है तैयारी की इन वीडियोस के अलावा आपको माइंड मैप मिलेगा, शॉर्ट नोट्स मिलेंगे, 1-to-1 mentorship मिलेगी। आप हमसे लगातार सवाल कर सकते हैं, सीधे जुड़े रह सकते हैं और आपको बेल आइकन प्रेस करने की या हमारे नोटिफिकेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन यदि आप YouTube में ये वीडियो देख रहे हैं और यही देखना चाहते हैं तो आप ये चैनल सब्सक्राइब कर लें और जब भी हमारा नया वीडियो रिलीज होगा, क्योंकि वो आपके लिए ही है, आपके एग्जाम की तैयारी के लिए ही है, तो जैसे ही हमारा नया वीडियो आता है आप बिल्कुल तैयार रहेंगे। चलिए आइए देखते हैं कि हम लोगों ने पहले क्या क्या बातें की थी। PYQ मतलब होता है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। हम पूर्व प्रश्न पत्रों के प्रश्न देख रहे हैं, पिछली परीक्षाओं के प्रश्न देख रहे हैं। हम लोगों ने क्या क्या देखा है, अनुगमन वेग के बारे में बातें की है। हम लोगों ने बहुत सारा डेरिवेशन यहाँ देखने के बाद में और क्या बात की है, मुक्त इलेक्ट्रॉनों के बारे में बात की है। हम लोगों ने ओम के नियम का सत्यापन किया। हम लोगों ने यहाँ पर जो है बहुत सारे सूत्र बनाए। और अब हमारा अगला प्रश्न है 2021 में पूछा गया, मतलब ये बस पिछले साल, ठीक है, और ये जो है एकदम लेटेस्ट प्रश्न है। लेकिन अब आप जब उत्तर लिखते हैं तो यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात आती है कि क्या आपका एग्जामिनर, क्या वो व्यक्ति जिसे दिन भर में कम से कम 50 कॉपियां जांचनी ही पड़ेंगी, वो चाय पी पी के अपना सिर ठोक ठोक के परेशान है, वो क्या आपकी कहानियां सुनना चाहता है? क्या वो बड़े बड़े उत्तर लिखे हुए उत्तरों में कोई रुचि ले पाएंगे? नहीं। तो इसका मतलब ये है कि वो प्रश्न देखते ही और उत्तर देखते ही ये समझ जाए कि बच्चे ने सही लिखा है या गलत लिखा है, तो आपका पूरा काम हो जाएगा, उनको पढ़ना नहीं पड़ेगा और वो आपसे खुश रहेंगे। इस बात का ध्यान रखते हुए हम जो है अपने उत्तर लिखने के तरीके में थोड़ा सा बदलाव करते हैं। यहाँ पर आप क्रमांक लिखेंगे कि आपने कुल मिला के कितने अंतर स्पष्ट किए और उसके बाद में जिस बिंदु के आधार पर आप अंतर डिस्कस करना चाहते हैं उसको पहले लिख दीजिए। इससे क्या होगा कि इस हिस्से को अगर एग्जामिनर ना भी पढ़ना चाहे तो उनको पता रहेगा कि आपको 6 अलग अलग आधार पर अंतर स्पष्ट करना आता है। इन अंतरों के बाद में आप जो है विद्युत वाहक बल, विद्युत विभवांतर, इन दोनों की चर्चा कर लीजिए, बिल्कुल आपको पूरे में पूरा अंक मिलेगा। वैसे अगर हम लोगों ने इस प्रश्न के बारे में सोचा तो आप बताइए कि विद्युत वाहक बल और विभवांतर में अंतर लिखने के लिए कितने अंक का प्रश्न रहा होगा। ब्लूप्रिंट में हमने देखा है कि यहाँ पर से सिर्फ 3 अंक या 4 अंक वाले प्रश्न पूछे जा रहे हैं और इस नहीं 2 अंक और 3 अंक वाले, तो यहाँ पर या तो ये प्रश्न 2 अंक के लिए आएगा तो आपको 4 अंतर लिखने हैं या 3 अंक के लिए आएगा, तो आप 6 लिख दीजिए। बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। चलिए, तो हम क्या देखते हैं कि सबसे पहला अंतर परिपथ। अब बताइए कि विद्युत वाहक बल जो है वो कब नापा जाता है, बंद परिपथ में कि खुले परिपथ में? मतलब ये परिपथ में जो है तब नापा जाता है जब परिपथ खुला हो, उसमें से धारा प्रवाहित ना हो रही हो। जबकि विभवांतर कब नापा जाता है, जब जो है धारा प्रवाहित हो रही हो या परिपथ बंद हो, कुंजी बंद हो। ठीक है। दूसरी बात यह है अनुप्रयोग, इसका विद्युत वाहक बल का मान, मतलब इस चीज का जो है उपयोग कहां कहां किया जाता है। तो जब आप विद्युत सेल के बारे में बात करेंगे, विद्युत सेल के बारे में बात करेंगे, डायनामो के बारे में बात करेंगे, डायनामो के बारे में बात करेंगे या जनरेटर के बारे में बात करेंगे, तो ऐसी स्थितियों में आप जो है ईएमएफ का मान ज्ञात करते हैं। जबकि विभवांतर जो है किन्हीं भी दो बिंदुओं के बीच में, किन्हीं भी दो बिंदुओं के बीच में जो है विभव के अंतर को स्पष्ट करने के लिए जो है ये विभवांतर का मान उपयोग में लाया जाता है। अस्तित्व की बात करते हैं कि क्या विद्युत वाहक बल धारा प्रवाहित नहीं होने की स्थिति में अस्तित्व में रहता है? बिल्कुल, हम तो नापते ही तब हैं जब धारा प्रवाहित ना हो, तो इसका जो अस्तित्व है वो धारा प्रवाहित ना होने की दिशा में भी होता है। जबकि जैसे ही किसी चालक से धारा का प्रवाह खत्म, उसका विभवांतर खत्म हो जाता है। अच्छा, प्रतिरोध पर निर्भरता, क्या विद्युत वाहक बल जो है किसी प्रतिरोध पर निर्भर करता है? आपने किसी बैटरी से कितना जो है प्रतिरोध कनेक्ट किया है, क्या इस बात पर निर्भर करेगा कि बैटरी की क्षमता कितनी है? बिल्कुल नहीं। तो ये प्रतिरोध पर निर्भर नहीं करता है, लेकिन V बराबर IR और ये जो है धारा और प्रतिरोध दोनों पर निर्भर करता है। मान में तुलना, हमेशा जो है जो विद्युत वाहक बल है उसका मान अधिक होता है विद्युत विभवांतर के। किसी बैटरी में जब तक धारा प्रवाहित नहीं हो रही है तब तक उसके दोनों इलेक्ट्रॉनों के बीच का जो विभवांतर होता है उसे ही हम तो विद्युत वाहक बल या ईएमएफ कहते हैं। लेकिन मान में जो है हमेशा विद्युत वाहक जो विभवांतर होता है वो विद्युत वाहक बल के कम होगा। और इसका कारण क्या है? इसका कारण, कारण एवं प्रभाव, इसका कारण है आंतरिक प्रतिरोध, आंतरिक प्रतिरोध, ठीक है। अच्छा, ये तो जो है इसके अधिक होने का कारण है, लेकिन हम जो है कारण इसके उत्पन्न होने की बात कर रहे हैं। तो ये जो कारण है कि विद्युत वाहक बल किस कारण उत्पन्न होता है, तो ये होता है रासायनिक अभिक्रियाओं के कारण। जबकि ये सिर्फ किसी आवेश में उसके प्रतिरोध की उपस्थिति के कारण जो है धारा प्रवाह के समय उत्पन्न होने वाली चीज को विभवांतर कहते हैं। तो हम लोगों ने कारण भी देख लिया, प्रभाव भी देख लिया और हम लोगों ने 6 अंतर स्पष्ट कर लिए। ये 6 के 6 अंतर आपको 3 या 4 नंबर दे सकते हैं। आप तैयारी अपनी बिल्कुल तगड़ी रखें और उसके साथ साथ इस बात का ध्यान रखें कि आपका काम है कि आपकी जो कॉपी जांच रहे हैं उनके सिर से दर्द खत्म करना। और वो तभी संभव है जब आप इस तरीके से अपने उत्तर लिखें कि उसे पढ़ के और जो है अपना सिर पटकने की जरूरत ना पड़े। मतलब ये है कि भाई वो दिन भर में 50 कॉपियां जो है चेक करने वाले हैं आज, और उन 50 कॉपियों में लगभग हर एक स्टूडेंट ने कम से कम 25 से 30 पन्ने भरे हैं। अब अगर आप 25 पन्ने के हिसाब से 50 कॉपियों का, तो 25 पंचे 125, वो जो है 1000 पन्ने की एक कॉपी पढ़ रहे होंगे सिर्फ एक दिन में। और ये जो है बहुत ही दुखदाई समय होता है, हम शिक्षकों को पता है। अब ऐसी स्थिति में आपका काम क्या है कि आपके उत्तर में स्पष्टता नजर आए। जब भी मैं आपको बोलता हूं कि सबसे पहले आप सूत्र लिखें, तो उसका कारण यह है कि सूत्र लिखते ही आप अगले व्यक्ति को ये जानकारी दे देते हो कि भाई मुझे पता है। और जब आपको पता है तो उसके बाद में आपसे त्रुटियों की संभावनाएं होती तो है कि आप अभी भी गलती कर सकते हैं, लेकिन नगण्य, बहुत कम चांसेस हैं कि आप सही सूत्र लिख के और बाद में गलती कर बैठे। तो जो है सूत्र लिखते ही आप उनको एक पॉजिटिव मैसेज दे रहे होते हैं और उस पॉजिटिव मैसेज का असर ये होता है कि कम से कम आपको पूरे उत्तर पुस्तिका में 2 से 3 अंकों का फायदा हो जाता है। इसी प्रकार की महत्वपूर्ण बातें हम डिस्कस करते हैं, लेकिन कहां, Abhipsa के इस चैनल में। आपको सब्सक्राइब तो कर ही लेना चाहिए, अपने दोस्तों से बताओ भाई, बहुत जरूरी है। और उसका कारण ये है कि हमारा भी इंटरेस्ट आपको जो है ऐसे जो है प्रोग्राम्स चलाने के लिए, आपको जो है फैसिलिटीज देने के लिए बढ़ेगा। और उसके साथ साथ अब जब आप जो है अपने दोस्तों को ये सारी चीजें बताओगे तो आपकी भलाई का कुछ अंश आपको भी तो मिलेगा। आप दूसरों का भला करोगे, लोग आपका भला करेंगे। ठीक है, तो फिर मिलेंगे हम अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।